अभी हमारी मौजूदगी बिहार रोसड़ा में है और रोसड़ा की एक बिटिया ने देख सकते हैं कितना शानदार तरीका से स्केच किया है। जरा आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, यह गणेश जी का है प्रतिमा बनाया है। आप अक्सर देखते होंगे प्रिंट आउट, अगर कोई भी चीज का अगर फोटो खिंचवाना हो या फिर फोटो निकलवाना हो तो तुरंत दो मिनट के अंदर प्रिंट हो जाता है। लेकिन यह जो आपको स्केच दिख रहा है यह हाथ का कला है और इसमें बहुत ज्यादा मेहनत है। बाकी अभी हमारे साथ बिहार की बेटी तो कह सकते हैं काफी शान से कि इन्होंने हाथ का कला दिखा रहे। सबसे पहले क्या नाम है?
मेरा नाम सोनम चौहान है।
अच्छा सोनम, यह प्रिंट की हो या फिर हाथ का कला दिखाई हो?
ये हाथ से बनाया हुआ है पेंसिल से।
हाथ से?
जी।
अच्छा, कब से शुरू की स्केच बनाना और कहां से शुरू की?
तो मैंने स्केचिंग का स्टार्टिंग लॉकडाउन के टाइम पे किया था 2020 में और मैंने इसकी कहीं पे भी क्लासेस नहीं ली हैं, खुद से सीखा है।
कहीं भी क्लास नहीं की?
जी, कहीं नहीं।
कहीं भी नहीं? अच्छा, जब स्केच बनाना शुरू की तो कैसे आपके माइंड में आया कि मैं स्केच बना सकता हूं, या फिर इतना बेहतर, इतना सुंदर सुंदर बागेश्वर बाबा, राधा कृष्ण, गणेश जी और बहुत सारे लोगों का आपने स्केच किया, आपका वीडियो देखे तो कैसे शुरू किया, कहां से किया? कोई तो होगा बताने वाला या जानकारी देने वाला।
अ, नहीं मैं एक्चुअली आर्ट में इंटरेस्ट मुझे बचपन से ही था।
अच्छा, बचपन से है।
हाँ, बट मैं उतना मतलब ग मतलब बनाती नहीं थी शुरू से बट लॉकडाउन के टाइम से लेकर सीखा है और खुद से सीखा है, खुद के प्रैक्टिस से।
मतलब ये कह सकते हैं सोशल मीडिया से लोग, बहुत सारे लोग होते हैं जो मिसयूज करते हैं, कुछ लोग होते हैं सोशल मीडिया का सहारा लेकर अपने पैरों पे खड़ा होने का प्रयास करते हैं, तो उसी तरह से सोनम भी सोशल मीडिया का सहारा ली है।
जी।
अच्छा, अभी किस, किनका किनका स्केच बना लेते हैं, या फिर आपके सामने कोई व्यक्ति को खड़ा कर दे तो उनके हुबहू आप स्केच कर सकते हैं?
जी, बिल्कुल कर सकती हूँ।
बिल्कुल कर सकते हैं।
हुँ।
अच्छा, फैमिली का कितना सपोर्ट मिल रहा है?
तो फैमिली का बहुत ज़्यादा सपोर्ट है और वो लोग काफ़ी ज़्यादा सपोर्टिव हैं, पापा, मम्मी, भैया सब।
अच्छा, बताया यह भी जा रहा है कि आपके पिताजी एडवोकेटेड है, वकील है यानी कि पटना हाई कोर्ट में।
जी। हुँ, पटना हाई कोर्ट में।
अच्छा, आपके पिताजी आपको क्या शाबाशी दे रहे थे या फिर इस सारे, इन सारे चीजों से दूर रख रहे थे?
अ, वो उन्होंने ही एक्चुअली मुझे इस क्षेत्र में मोटिवेशन दिया है और उनकी वजह से ही मैंने आर्ट को स्टार्ट किया। तो
मतलब आपके पिताजी आपको सपोर्ट किए, आपको मोटिवेट किए, तब जाके उनके सपोर्ट से आज आप एक आर्टिस्ट बन रहे हैं, आर्टिस्ट के तौर पे आप उभर रहे हैं।
हुँ। जी। जी।
अच्छा, आगे क्या, आगे ये कुछ दिनों का खेल है या फिर आपको इंटरेस्ट था, मस्ती मजाक था, एक उम्र होता है मस्ती मजाक, तब तक के लिए है, या फिर आप इसके इसी चीज़ों में आप अपना करियर समझें?
नहीं, एक्चुअली इसको मैं प्रेज़ेंट में अपने हॉबी के तौर पर ले रही हूँ और साथ में स्टडी कर रही हूँ बट आगे अगर इस क्षेत्र में आगे बढ़ती हूँ, तो फ्यूचर में इसको फुल टाइम करूँगी या फिर अभी तो फ़िलहाल मैं पढ़ाई भी कर रही हूँ साथ में ये भी कर रही हूँ। तो एज़ अ जी, एज़ अ हॉबी इसको कर रही हूँ।
मतलब पढ़ाई के साथ कर रहे हैं। हाँ अच्छा ये बताइए, सोनम को यह कह सकते हैं कि प्रेजेंट में जो कर रही है, भविष्य में भी यह कर सकती है।
हाँ, बिल्कुल।
अच्छा क्या सपना क्या था सोनम का कि मुझे ये करना है या फिर आर्टिस्ट बनना है?
तो बचपन से तो मेरा ड्रीम कुछ और ही था मतलब पढ़ाई को लेकर बट लॉकडाउन के टाइम में मैंने इसको स्टार्ट किया, तो फिर इस क्षेत्र में भी मैं धीरे-धीरे लोग लोग को मेरी आर्ट पसंद आने लगी, तो फिर
मतलब लोगों को पसंद आने लगी तो आप इसके प्रति लगाव ज़्यादा से ज़्यादा रखने लगे।
जी।
अच्छा आगे आप आप बोल रहे थे मेरा ये कोई सपना नहीं था, कुछ और सपना था, तो जिस तरह से अभी आर्ट का सपना है, कहीं आगे चल के कुछ और भी?
नहीं, अभी तो फ़िलहाल मैं गवर्नमेंट जॉब का तैयारी भी कर रही हूँ, तो अगर उसमें जॉब हो जाता है तो बहुत अच्छी चीज़ है और इसको भी मैं फिर हॉबी के तौर पे मतलब करती रहूँगी, बट अगर गवर्नमेंट जॉब नहीं होती है, तो फिर इसको मैं फुल टाइम करूँगी।
मतलब जॉब का भी तैयारी कर रहे हैं, किन का, किस चीज़ का?
जी, बिल्कुल। एसएससी सीजीएल का।
एसएससी सीजीएल का।
जी।
मतलब देख सकते हैं, हम यह कह सकते हैं कि खुद खुद पे, खुद के पैरों पे खड़ा होने का सोनम ने नहीं बल्कि बिहार की बेटियाँ ने किया प्रयास। बाकी बिहार की तमाम बेटियों से आग्रह करेंगे, रिक्वेस्ट करेंगे कि वह भी अपने पैर पे खड़ा होने का प्रयास करे और सोनम के जैसा आर्ट्स में या फिर किसी चीज में आपका मन लगे, आपको रुचि है तो उसमें फुल टाइम या फिर कुछ घंटा तो देने का जरूर प्रयास करें। आखिरी में जाते जाते बिहार की बेटियों के लिए क्या संदेश छोड़ेंगे?
तो अगर आप में भी टैलेंट है तो आप बेहिचक लोगों को दिखाइए और अगर आप कंटेंट बना रहे हैं तो सही कंटेंट बनाइए, तो लोग भी आपको अच्छे अच्छा कहेंगे, शाबाशी देंगे, तो सही कंटेंट हो के बा अगर टैलेंट है तो दिखाइए बस।
नहीं, सब लोग में टैलेंट रहता है लेकिन वह दिखाना नहीं चाहते हैं। अच्छा, सोनम ने अभी कहा अच्छे कंटेंट, इसका क्या मतलब?
अच्छा कंटेंट मतलब कुछ लोग होते हैं जो वल्गर बनाते हैं तो उनके लिए मैंने।
बिल्कुल, इनका यह कहना है कि अंग प्रदर्शन तो करते हैं लेकिन अंग को ढक कर नहीं, निवस्त्र कह सकते हैं, वह लोग करने का प्रयास करते हैं। बाकी सोनम बिहार की बेटी ने आर्ट्स, आर्ट्स में अपना रुचि रखा और देख सकते हैं कितने बेहतर तरीका से आर्ट्स बना। बाकी इनके बारे में आपका क्या राय है, कमेंट के बॉक्स में अपनी राय जरूर दे। तो इसी तरह का न्यूज़ पाने के लिए जुड़े रहे Bbl NEWS के साथ। धन्यवाद, जय हिंद।